हेलो गाईज वेलकम टो एपेक्स स्टड़ी स्वागत आप सभी का एपेक्स स्टड़ी में दोस्तों आज के इस वीडियो में हम देखने जा रहे हैं 36 गड़ के वर्तमान पता अधिकारी जो कि आपके 36 गड़ के सभी प्रतियोगी पिक्षा हाथू काफी महत्पूर्ण हैं तो चलिए दोस्तों स्टाट करते हैं तो सबसे पहले बात करेंगे दोस्तो 36 गड़ के वर्तमान मुख्य मंतरी कौन है तो कौन है दोस्तो श्री भूपेश बखेल जो है 36 गड़ के वर्तमान मुख्य मंतरी है फे देखने दोस्तो 36 गड़ के वर्तमान विपक्ष के नेता कौन है तो कौन है दोस्तो, श्री धरम लाल कौशिक जो है, जो कि बिल्ला विकासखन से संबंदित है, आप जो हैं 36 गड़के नेता प्रतीपक्ष्य हैं चलिए दोस्तो अगला देखते हैं चतिस गड़ के वर्तमान विधान सभा अध्यक्ष कौन है तो चतिस गड़ में दोस्तो वर्तमान में विधान सभा अध्यक्ष कौन है चरन दास महंत जी जो है वो चतिस गड़ के वर्तमान विधान सभा अध्यक्ष है इसके बाद है दोस्तो 36 गड़ की वर्तमान राज्यपाल कौन है तो अभी भी आप सभी जानते हैं कि 36 गड़ के छटवे करम के जो है पूर्ण कालिक राज्यपाल कौन बनाएगी है शूरी अनुसुया उईके जी को जो है बनाया गया है इसके बाद देखते हैं दोस्तो वर्तमान सरकार में प्रोटेम स्पीकर कौन नियुक्त किये गए थे तो कौन किये गए थे दोस्तो स्री राम पुकार से हैं प्रोटेम स्पीकर नियुक्त किये गए थे ठीके दोस्तो जब तक जो है आपके विधान सभाव में अध्यक्ष नहीं बनाए जाते हैं तब तक जो है प्रोटेम स्पीकर जो है ये रहते हैं इसके बात करते हैं दोस्तो चतिस गड़ के बारवे क्रम के मुख्य नयायाधिश कौन है तो कौन है दोस्तो नयायमूर्ती पी आर मेनन जी जो हैं दोस्तो ये चतिस गड़ के बारवे क्रम के मुख्य नयायाधिश हैं और आप जो है इसके पहले केरल हाई कोट में सेवा दे रहे थे इसके बाद है दोस्तो चतिसगर के नए मुख्य सचिव कौन है तो कौन है दोस्तो श्री सुनील कुजूर जो है यह चतिसगर के नए मुख्य सचिव है ठीक है दोस्तो अगला है दोस्तो चतिसगर प्रदेश कॉंग्रेस कमीटी के अध्यक्ष कौन है तो कौन है श्री मोहन मर काम जी जो हैं दोस्तो यह 36 गर प्रदेश कॉंग्रेस कमिटी के अध्यक्ष बनाए गए हैं और यह कोंडा गाउं से जो हैं विधायक हैं अगले दोस्तो 36 गर प्रदेश भाजपा कमिटी के अध्यक्ष कौन हैं तो कौन हैं विक्रम उसेंडी जी जो हैं दोस्तो 36 गर प्रद भेखते हैं 36 गड़ के 44 करम के लोकायुक्त कौन है तो कौन है 4 पी शर्माजी जो है 46 गड़ में इसके बाद आते हैं दोस्तो 36 गड़ के वरतमान माहा अधिवाक्ता कौन है ये काफी महत्पूर्ण है दोस्तोा से कंड़िबल से चल रहा था ठीक न तो कौन है वर्तमान में श्री शतीष चंद्वर्मा जी जो है वो चाथिस गर के महा अधिवक्ता हैं वर्तमान में नेश्ट है दोस्तो जीरम घाटी हमला जाज की स.i.t के प्रमुख कौन है तो कौन है श्री विवेका नंद सिंधा जो है इस स.i.t के प्रमुख है अध्यक्ष बनाए गए हैं नस्त दोस्तों चत्तिस गड़ होकी संग के वर्तमान अध्यक्ष कौन है तो कौन है श्री फिरोज अंसारी जो हैं दोस्तों चत्तिस गड़ होकी संग के वर्तमान अध्यक्ष हैं इसके बाद आता है दोस्तों चत्तिस गड़ राजी उपभोकता विवाद प्रती तोशन आयोग के वर्तमान अध्यक्ष कौन है तो कौन है दोस्तो जस्टिस सी बी वाजपई या फिर चंद्र चून वाजपई भी कहते हैं तो जस्टिस सी बी वाजपई या जस्टिस चंद्र भूशन चंद्र भूशन वाजपई जी हैं अगला है दोस्तो 36 गर राज प्रशाशनिक सुधार आयोग के अध्यक्ष कौन है तो कौन है दोस्तो S के मिश्रा जी जो है या फिर इनका पूरा नाम जो है श्री सुयोग सुयोग्य कुमार मिश्रा जी ठीक है तो ये जो है अध्यक्ष है और इसका निर्मान जो है 23 सितंबर 2015 को जो है प्रशाशनिक सुधार आयोग का गठन किया गया था 36 गड़ के लिए अगला है दोस्तो 36 गड़ राज भाशा आयोग के वर्तमान अध्यक्ष कौन है तो कौन है श्री विने कुमार पाठक जो है वो 36 गड़ राज भाशा आयोग के वर्तमान अध्यक्ष है अगला है दोस्तो और काफी महत्पूर ने 36 गड़ महिला आयोग की वर्तमान अध्यक्ष कौन है तो कौन है दोस्तो श्री मती अनीला भेडिया जो है वो वर्तमान अध्यक्ष है 36 गर महिला आयो की ठीक है चलिए अगला देखते हैं सरगुजा छेत्र आदिवासी विकास प्राधी करन के वर्तमान अध्यक्ष कौन है तो सरगुजा छेत्र आदिवासी विकास प्राधी करन के वर्तमान अध्यक्ष कौन है स्री खेल सायस सी हैं जो हैं ये इसके अध्यक्ष हैं और उपाध्यक्ष कौन हैं ब्रिहस्पती सी हैं और गुलाब कमरो ठीक है दोस्तो अगला है दोस्तो बस्तर छेत्र आदिवासी विकास प्राधिकरन के अध्यक्ष कौन हैं तो कौन हैं लखेश्वर बगेल जो हैं इसके उपाध्यक्ष हैं बस्तर छेत्र आदिवासी विकास प्राध्यकरन के अगला है दोस्तों मद्य छेत्र आदिवासी विकास प्राध्यकरन के अध्यक्ष कौन हैं तो कौन हैं लाल जी राठिया जो हैं इसके अध्यक्ष हैं और उपाध्यक्ष कौन हैं लक्षमी ध्रू और प मंत्री का दरजा दिया गया है और जो उपाध्यक्ष होते हैं उनको राजी मंत्री का दरजा दिया गया है ठीक है इसके अलब मेंस पढ़ाते वक्त मैंने प्राधी करण पे भी जो वीडियो बनाया है इन सभी प्राधी करणों पे किसकी संद्चना कैसी होती है क्या है क्या नहीं है तो अगर आपका अच्छे समझना है तो वहां जाके आप देख सकते हो ठीक है चलिए दोस्तों अगला देखते हैं तो कौन है दोस्तों डी एम अवस्थी या फिर इंका पूरा नाम क्या है दुरुगेश माधव अवस्थी आप जो है चलिए दोस्तों अगला देखते है भिलाई इस पात सयंत्र के मुखे कारण पालन अधिकारी कौन है तो कौन है अनिर्बन दाज गुपता जी जो है वो भि लाई स्टिल प्लांट या ब्यस्थी भी कहते है इसके जो है मुखे कारण पालन अधिकारी या CEO है अगला है दोस्तों भूज संपदा वी नियायमक प्राधिकरन के वरतमान अध्यक्ष कौन है जिसे शौर्ट में रेरा के नाम से भी जाना जाता है तो कौन है श्री विवे अगला है दोस्तों चटिस गड़ फिल्म विकास निगम के वरतमान अध्यक्ष कौन है तो कौन है दोस्तों श्री राजेस अवस्थी जो है वो चटिस गड़ फिल्म विकास निगम के वरतमान अध्यक्ष है अगला है दोस्तों चटिस गड़ राजेस इक्षा आयोग के वर वर्तमान अध्यक्ष कौन है तो कौन है श्री चंद भूशन सर्मा जी जो है वो चतिसगर राजे सिक्षा आयोग के वर्तमान अध्यक्ष है नेस्ट है दोस्तो चतिसगर राजे युवा आयोग के वर्तमान अध्यक्ष कौन है तो कौन है श्री कमल भंज देव जो है ये चति तो देखिए पिछड़ा वर्ग आयोग के वर्तमान अध्यक्ष कौन है तो देखिए पिछड़ा वर्ग आयोग के वर्तमान अध्यक्ष कौन है तो देखिए पिछड़ा वर्ग आयोग के वर्तमान अध्यक्ष कौन है तो देखिए पिछड़ा वर्ग आयोग के जो अध्यक् ये 36 गड़ पिछड़ा वरग आयोग के जो हैं अभी वर्तमान में जो हैं प्रभार में हैं और सम्हाल रहे हैं और आप कौन है एनर कुर्रे हैं इसी प्रकार 36 गड़ अनुसूची जाती आयोग के अध्यक्ष कौन है तो 36 गड़ अनुसूची जाती आयोग के साथ भी यही मा प्रभारवें हैं इसी प्रकार 36 जन जाती आयोग के अध्यक्ष कौन है तो कौन है दोस्तों पहले जिया राणा थे और अभी जो है अध्यक्ष और सदस्यों ने इस्तिफा दे दिया है यहां पे भी तो इस प्रकार अभी जो इस सचीव है अगला है दोस्तों 36 गर्डाजे मानवा अधिकार आयोग के वर्तमान अध्यक्ष कौन है तो कौन है दोस्तों श्री महेंद्र पाल सिंग जो है वो 36 गर्डाजे मानवा अधिकार आयोग के अध्यक्ष है नेस्ट दोस्तो चतिसगर मुख्य सूचना आयुक्त कौन है तो चतिसगर के मुख्य सूचना आयुक्त कौन है श्री एम के राहुत जो है वो चतिसगर के मुख्य सूचना आयुक्त है अगला है दोस्तो चतिसगर सहकारी निर्वाचन आयुक्त कौन है काफी मतकौन है तो दे दोस्तो एडिशनल चार्ज दे दिया गया है अत्रिक्त प्रभार में यह हैं अभी आयुक्त ठीक हैं और यह प्रमुक सचीव भी हैं 36 कड़के अगला आता है दोस्तो राज अलप संखक आयोग के वर्तमान अध्यक्ष कौन है तो अलप संखक आयोग के कौन है दोस्तो हाजी नायत जो हैं दोस्तो आप जो है राज अल्ब संखक आयों के वर्तमान अध्यक्ष हैं नेस्ट आता है दोस्तो राज उर्दू अकादमी के वर्तमान अध्यक्ष कौन है तो भी राज उर्दू अकादमी के अध्यक्ष नहीं है दोस्तो तो इस ते जो सचीव है श्री सैयद अकबर, अली, हाश्मी इनको जो हैं दोस्तो, राज उर्दु Аकादमी का जो है, अध्यक्ष प्रभार दिया गया है ठीक है। और ये यहाँ राज उर्दु अकादमी में एक अध्यक्ष और 12 सदस्य होते हैं दोस्तो, ठीक है। तो ये था दोस्तों आपका 36 गड़ से सम्मंदित मुखे पदा दिकारी जो कि आपके 36 गड़ के सभी प्रतियोगी प्रिक्षाओं के लिए काफी ही जादा महत्तपूर्ण है दोस्तों आशा है कि ये वीडियो आपको काफी पसंद आया होगा चला को सब्सक्राइब केजेगा वीडियो को लाइक किजेगा शेयर किजेगा हमें कमेंट किजेगा और हमारे साथ इसी तरह बने रहेगा थैंक यू एन आल था बेस्ट